Hello students, welcome back to organise knowledge channel. और आज की जो वीडियो है उसमें डिस्कस करेंगे worksheet number ten for class seventh social science की बच्चों ये worksheet है जो आपके लिए ट्वेंटी फिफ्थ अगस्त टू थाउजेंड ट्वेंटी वन के लिए शेड्यूल की गई है।
दिल्ली के सुल्तान, इस बारे में हम पढ़ेंगे। सो now let's start. इतिहास के अध्ययन के लिए हम अभिलेख, सिक्कों और स्थापत्य यानी भवन निर्माण कला के माध्यम से काफी सूचना प्राप्त करते हैं। तो बच्चे, आप सभी बच्चे जानते हैं कि इतिहास को हम जो है स्टडी करते रहते हैं और उसके अध्ययन के लिए यानी हमारे अतीत में क्या कुछ प्रेजेंट था, ठीक है, उसको जानने के लिए हम जो पुराने सिक्के हैं, अभिलेख हैं या स्थापत्य यानी भवन निर्माण की जो कलाएं हैं, उन सभी के माध्यम से सूचना प्राप्त करते रहते हैं, जो आपने अपनी जो बुक्स हैं उनमें भी पढ़ा है। मगर दिल्ली सल्तनत की अधिक जानकारी के लिए हम उन इतिहास, तारीख, तारीख क्या है, एक वचन, और अगर तारीख का हम बहुवचन करेंगे तो क्या बोलेंगे, तवारीख। तवारीख हैं जो सुल्तानों के शासनकाल में प्रशासन की भाषा फारसी में लिखे गए थे। तो देखिए, इतिहास के अध्ययन के लिए हम अभिलेख, सिक्के या भवन निर्माण कला के माध्यम से सूचना प्राप्त करते हैं, लेकिन यहाँ पर आपको बताया गया है कि दिल्ली सल्तनत के लिए यानी दिल्ली का जो इतिहास है उसके लिए हम किसका रेफरेंस लेते हैं, तवारीख का, ठीक है, जो सुल्तान के शासनकाल में प्रशासन की भाषा फारसी में लिखे गए थे। कौन सी भाषा में लिखी जाती हैं तवारीख, वो जो है फारसी भाषा में लिखी जाती हैं। यहाँ पर तारीख का मतलब क्या है कि बेटा जो भी उस समय घटित होता था वो तारीख के साथ लिख दिया जाता था, क्या घटित हुआ है, कुछ भी अगर बदलाव होता था, कुछ भी नई घटना घटती थी तो वो सब कुछ लिख दिया जाता था। तवारीख के लेखक कौन थे? तवारीख के लेखक जो है वो सचिव हुआ करते, प्रशासक, कवि और दरबारियों जैसे सुशिक्षित व्यक्ति होते थे, यानी जो एजुकेटेड व्यक्ति थे वो तवारीख लिखते थे, जो घटनाओं का वर्णन भी करते थे और शासकों के प्रशासन संबंधी सलाह भी देते थे, यानी कैसे प्रशासन जो है वो चला सकते हैं, जो शासक हैं, ठीक है, जो सुल्तान होते थे उनको वे न्याय संगत शासन के महत्व पर बल देते थे कि यानी वो इस बात पर बल देते थे कि सभी के साथ जो है वो न्याय हो। तो इस तरह की सलाह जो है वो लोग देते थे। कौन लोग? जो तवारीख लिखते थे, जैसे सचिव थे, जो पढ़े लिखे लोग थे, आप कह सकते हो। अब देखिए, तवारीख के लेखक नगरों में, विशेषकर दिल्ली में रहते थे। तो जो लोग ये तवारीख लिखते थे वो लोग कहाँ रहते थे? वो लगभग जो है सारे दिल्ली में रहते थे, नगरों में, गांव में शायद ही कभी रहते हों। वे अक्सर अपने इतिहास सुल्तानों के लिए उनसे ढेर सारे इनाम इकराम पाने की आशा में लिखा करते थे। यानी ये लोग जो इतिहास लिखते थे, इनको एक तरह से आप कह सकते हो कि हर सब जो है अच्छे से अच्छा इतिहास लिखने का प्रयास करते थे, ताकि जो सुल्तान है उनसे जो है वो इनाम की राशि पा सके। जिसका भी पसंद आएगा उसको जो सुल्तान है वो एक तरह से क्या है कि इनाम भी दे सकते थे। ये लेखक अक्सर शासकों को जन्मसिद्ध अधिकार और लिंग भेद पर आधारित आदर्श समाज व्यवस्था बनाए रखने की सलाह देते थे। इसका क्या मतलब है कि जो ये लेखक थे, जो तवारीख लिखते थे, ये अक्सर जो सुल्तान थे उनको जन्मसिद्ध अधिकार, जन्मसिद्ध अधिकार का मतलब क्या होता है कि एक पैतृक जो काम चला रहा है, जैसे राजा का बेटा राजा ही होगा, ये उसका एक जन्मसिद्ध अधिकार है, ठीक है। जो अगर कोई निम्न जाति का कोई लोग कार्य कर रहे हैं तो वो उन्हीं का अधिकार है कि वो जो है वही कार्य करेंगे। जैसे कुम्हार का बेटा जो है वो कुम्हार ही बनेगा, तो इस तरह की जो है बात वो करते थे। और लिंग भेद पर आधारित आदर्श समाज, लिंग भेद का मतलब क्या है कि लड़का और लड़की में जो अंतर होता है वो उसको बनाए रखते थे, बनाए रखने की कोशिश करते थे। इस तरह के आप कह सकते हो यहाँ पर कि सुझाव जो है वो सुल्तान को देते थे। उस समय में जो लड़का है उसको लड़कियों से श्रेष्ठ माना जाता था। तो यानी यहाँ पर जो लेखक हैं ये शासकों को जन्मसिद्ध अधिकार और लिंग भेद पर आधारित आदर्श समाज, वो इसी जन्मसिद्ध अधिकार और लिंग भेद की नीति पर आधारित समाज को ही आदर्श समाज की जो है संज्ञा देते थे। उनके विचारों से लोग सहमत नहीं होते थे, तो यही रीजन था कि उनके विचारों से लोग भी जो है वो सहमत नहीं थे। अब देखिए यहाँ पर आपको एक लिस्ट भी दी गई है। सबसे पहले तोमर राजपूतों के काल में दिल्ली तोमर साम्राज्य की राजधानी बनी। तो बेटा दिल्ली जो है वो बहुत पहले से नहीं है। दिल्ली का आरंभ कब हुआ? बारहवीं शताब्दी में, ठीक है। दिल्ली का आरंभ कब हुआ? बारहवीं शताब्दी में हुआ। और बारहवीं शताब्दी में सबसे पहले दिल्ली जो है वो उस पर किसने, आप कह सकते हो किसका अधिकार था? तोमर राजपूतों का अधिकार था। दिल्ली सबसे पहले तोमर साम्राज्य के लिए राजधानी बनी। बारहवीं शताब्दी के मध्य में तोमरों का अजमेर के चौहानों, जिसमें चाहमान, जिन्हें क्या कहा जाता है, चाहमान नाम से भी जाना जाता है, तो तोमरों का अजमेर के चौहानों से क्या हुआ? युद्ध हुआ, जिसमें क्या हुआ कि चौहान जो है वो जीत गए और तोमर जो है वो हार गए। यानी अब दिल्ली पर किसका अधिकार हो गया? चौहानों का। जो आपने पृथ्वीराज चौहान का नाम सुना होगा, तो उस समय पृथ्वीराज चौहान तृतीय वो थे जिन्होंने दिल्ली पर जो है अधिकार किया था। तोमरों और चौहान के राज्यकाल में ही दिल्ली वाणिज्य का एक महत्वपूर्ण केंद्र बन गया। तो यानी वहां पर बहुत ज्यादा व्यापार जो है वो होने लगा, वाणिज्य का एक मेन केंद्र बन गया, क्योंकि दिल्ली जो है वो एक तरह से मिडल में यानी मध्य में उपस्थित है, जिसके कारण जो है यहाँ पर ये वाणिज्य का केंद्र बन गया। इस शहर में बहुत सारे समृद्धशाली जैन व्यापारी रहते थे।
जिन्होंने अनेक मंदिरों का निर्माण करवाया। तो व्यापारियों ने अनेक मंदिरों का निर्माण करवाया। यहाँ देहलीवाल कहे जाने वाले सिक्के भी ढाले जाते थे। तो यहाँ पर जो सिक्के बनाए जाते थे उनको क्या कह-, कहते थे? देहलीवाल कहा जाता था, जो काफी प्रचलन में थे। तो सिक्कों का नाम क्या है यहाँ पे? सिक्कों का नाम है देहलीवाल। तेरहवीं शताब्दी के आरंभ में दिल्ली सल्तनत की स्थापना हुई। अब देखिए दिल्ली सल्तनत की स्थापना कब हुई? वो तेरहवीं शताब्दी के आरंभ में हुई, ठीक है। यहाँ पर उसके बाद इसके साथ दिल्ली एक ऐसी राजधानी में बदल गई जिसका नियंत्रण इस उपमहाद्वीप के बहुत बड़े क्षेत्र पर फैला था। यानी जल्दी ही दिल्ली जो है वो क्या बन गई, एक ऐसी राजधानी बन गई जो बहुत सारे क्षेत्र पर नियंत्रण करती थी। अब यहाँ पर आपको दिल्ली के शासक जो है सबसे पहले कौन है? तोमर। आरंभिक कब हुआ? बारहवीं शताब्दी में। उसके बाद जो है चौहान, पृथ्वीराज चौहान, इन्होंने जो है इस पर जो है क्या कर लिया, अधिकार कर लिया। और उसके बाद इस तरह से आप देख सकते हैं कुतुबुद्दीन ऐबक हैं, इल्तुतमिश हैं, रजिया, गयासुद्दीन, तो इस तरह से सारे शासकों का जो है यहाँ पर अधिकार दिखाया गया है, कब से कब तक उन्होंने यहाँ पर शासन किया। अब यहाँ पर बच्चों कुछ क्वेश्चन दिए गए हैं, हम इन क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे।
सो फर्स्ट क्वेश्चन है, इतिहास के अध्ययन के लिए कौन कौन से स्रोत हमारी सहायता कर सकते हैं? तो देखिए, इतिहास के अध्ययन के लिए हमें शिलालेख, सिक्के और वास्तुकला के माध्यम से बहुत सी जानकारी मिलती है, ठीक है। तो इस तरह से हम इनके द्वारा बहुत सारी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं इतिहास के बारे में। सेकंड क्वेश्चन है, तवारीख का अध्ययन किस प्रकार हमारे लिए उपयोगी हो सकता है? आंसर लिखेंगे, तवारीख का अध्ययन करके हम घटनाओं का वर्णन कर सकते हैं। प्रश्न तीन है, तवारीख के अध्ययन की सीमाओं का वर्णन कीजिए। तो तवारीख के जो लेखक थे बच्चों वो पक्षपाती थे, अपने सुल्तानों को खुश करने के लिए ऐसे विचार लिखते थे जिससे आम लोग सहमत नहीं होते थे, जैसे शासकों का जन्मसिद्ध अधिकार और एक लिंग बनाए रखने की सलाह। तो इस तरह से तवारीख की जो है क्या थी, कुछ सीमाएं थी। नेक्स्ट देखिए, प्रश्न चार है, पता लगाइए कि दिल्ली में स्थित कुतुब मीनार के निर्माण में किन किन शासकों का योगदान है। कुतुब मीनार के संदर्भ में अन्य जानकारी एकत्रित कीजिए। तो कुतुब मीनार का निर्माण कराने में कौन कौन से शासक हैं का योगदान है? कुतुबुद्दीन ऐबक, ठीक है, शमसुद्दीन इल्तुतमिश और फिरोज शाह तुगलक। तो इन तीनों के नाम आप लिख देंगे। और कुतुब मीनार के संदर्भ में जानकारी और भी इससे भी ज़्यादा आप लिख सकते हो बच्चों। कुतुब मीनार भारत के दक्षिण दिल्ली शहर में मेहरौली की सबसे ऊंची मीनार है और इसकी ऊंचाई 72.5 मीटर है। इसके अलावा ये जो है लाल बलुआ पत्थर से बनी हुई है। इस तरह से आप इसके बारे में और भी इंफॉर्मेशन लिख सकते हो। तो ये थी आपकी आज की worksheet. आई होप सभी स्टूडेंट्स को क्लियर है। कोई भी डाउट है पूछ सकते हो। अगर आप बच्चों को वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट worksheet के साथ। Take care.